Yorked Radio live पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। यॉर्क मीडिया और Yorked Radio की पूरी टीम की तरफ से आपको 75वें स्वतंत्रता दिवस की ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। मैं हूं चेतन नरूला। चौथे दिन का खेल लेकर हम आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं। यह है दूसरा टेस्ट इंग्लैंड और भारत के बीच जो खेला जा रहा है ऐतिहासिक लॉर्ड्स ग्राउंड पे। ऑफ स्टंप पर थी ये गेंद, उसको खेल दिया है सीधे बल्ले के साथ, बेहतरीन शॉट। पूरी पावर नहीं थी तो क्या रोक पाएंगे? मार्क वुड चेज दे रहे हैं, बाउंड्री पर चली गई है, चौका। पहला बाउंड्री यहां पर भारत की दूसरी पारी का आया है RohitSharma के नाम और भारत का स्कोर बढ़कर 9 बिना किसी नुकसान के। अगली गेंद यहां पर मार्क वुड की, ये उनका 21वां टेस्ट मैच है। छठे ओवर की चौथी गेंद, ये मिडिल स्टंप पर थी, क्या शॉट मारा है RohitSharma ने मिड विकेट के थ्रू। वहां पर कोई फील्डर नहीं है डीप में और चौके के लिए जाएगा। दूसरा चौका है ये RohitSharma के लिए।
और ये गेंद, और हम जो तारीफ कर रहे थे गेंदबाजी की, बिल्कुल मार्क वुड ने बिल्कुल धाराशाही कर दिया और केएल राहुल उस गेंद को जो कि back of the length delivery थी, उस गेंद को खेलने चले गए और उनके बल्ले से गेंद टकराती हुई पहुंची विकेटकीपर बटलर के पास और उन्होंने कोई गलती नहीं की इस बार। बिल्कुल भारत का पहला विकेट गिरता हुआ अठारह पर एक भारतीय टीम।
ये ड्राइव किया है, ऑफ स्टंप पे थी ये गेंद, बेहतरीन शॉट ViratKohli का और उन्होंने अपना खाता खोला है इस शॉट के साथ। चौका जड़ा है यहां पर तीन स्लिप के साथ Pujara को और मिडिल पे थी ये गेंद, उसको आसानी से खेल दिया है, चौके के लिए जा रही है। लेग बाय का इशारा अंपायर का। ऑफ स्टंप के बाहर थी गेंद, ड्राइव किया है इसे, यहां पर चेज कर रहे हैं फील्डर, क्या पहुंच पाएंगे, कट कर पाएंगे? नहीं, चौका लगा है यहां पर।
मेहरा जी, और इसी बीच अगली गेंद और इस बार उस गेंद पर फ्रंट फुट पर आकर खेला, गेंद बल्ले से लगकर बिल्कुल थर्ड मैन की दिशा में जा रही है, बहुत तेजी के साथ फील्डर दौड़ रहे हैं लेकिन गेंद जीत जाएगी चार रन के लिए।
अगली गेंद इस बार लगभग मिडिल स्टंप पे कलाइयों का प्रयोग किया ViratKohli ने और इस बार चार रन मिलेंगे। बहुत ही खूबसूरत शॉट।
इसी बीच अगली गेंद और इस बार सैम करन की गेंद ऑफ स्टंप के बाहर और ऐसा लगता है कि बिल्कुल सफलता ने उनके करण चूम लिए हैं और ViratKohli इस बार गेंद को चेस कर गए, बाहरी किनारा लगा और कोई गलती वहां पर बटलर के द्वारा नहीं हुई, आसानी के साथ कैच को लपका। Right arm over the stump, short of length गेंद उसको पुल कर दिया है और गेंद जा रही है उसके लेग बाउंड्री की तरफ, बहुत तेजी के साथ गेंद बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए और यह चौका निकला है एक बार फिर से AjinkyaRahane. अगली गेंद और इस बार डाउन the leg उसको बहुत ही आसानी के साथ ग्लांस कर दिया और गेंद जा रही है उसके लेग बाउंड्री की तरफ, चार रन के लिए गेंद बाउंड्री के बाहर। तो AjinkyaRahane का एक और चौका, बेहतरीन स्ट्रोक।
जी हाँ, इस बार बहुत बेहतरीन शॉट खेला है यहां पर Pujara ने। क्या उनको अपना पहला चौका मिलेगा? जी हाँ, मिल गया पहला चौका ये Pujara का।
इसी बीच अगली गेंद उसको ड्राइव करने की कोशिश की है, बाहरी किनारा लगा है, गेंद थर्ड मैन की दिशा में जा रही है और बेहतरीन स्ट्रोक चार रन के लिए बाउंड्री के बाहर।
गैप में खेला है, मिड ऑन के पार था ये शॉट और यहाँ पे आगे बढ़कर खेला है ये शॉट। आखिरी गेंद पर लुक्ड अप डिलीवरी थी MoeenAli की और चौका लगाया है यहाँ पर AjinkyaRahane ने। ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, बहुत बेहतरीन शॉट, Pujara ने कट कर दिया है इसे, चौका लगा है यहाँ पर।
बार स्वीप किया और गैप में खेला, चार रन मिलेंगे। बहुत ही बढ़िया शॉट रहाणे की। एक बार फिर से अच्छी गेंद और इस बार स्टीयर किया, यहाँ पे रन मिलेंगे AjinkyaRahane को। लंबी चेज हामिद के लिए और अंत में डाइव लगाने का प्रयास पर चार रन मिलते हुए और इसके साथ ही रहाणे का अर्धशतक भी पूरा होता हुआ।
शॉर्ट गेंद यहाँ पर मार्क वुड की, उसको पुल कर दिया है Pujara ने चौके के लिए। स्टंप के बाहर ये उछली हुई गेंद और आउट। ये यहाँ पर नुकसान हो गया है भारत का, चौथा विकेट गिर गया है।
जी हाँ, लेकिन यहाँ पर एक जो सफलता है जिसकी बहुत देर से दरकार थी इंग्लैंड को, वो मिल गई है। AjinkyaRahane कॉट बिहाइंड आउट होकर बाहर जा रहे हैं। MoeenAli, आखिरकार MoeenAli को उनकी विकेट मिल गई। इस बार बहुत ही उम्दा गेंद और ऐसा लगा कि क्लीन बोल्ड कर दिया है MoeenAli ने, पूरी तरीके से बीट हुए जडेजा, स्क्वायर ऑन कर दिया उनको, अंदर की तरफ आई और उसके बाद बाहर की तरफ निकली गेंद, गजब की गेंद और clean bowled.
Lokesh Rahul out हुए 5 रन बनाकर, RohitSharma 21 रन बनाकर, दोनों को मार्क वुड ने आउट किया। Pujara को भी मार्क वुड ने आउट किया, लेकिन 206 गेंदें खेलने के बाद 45 रन उन्होंने बनाए। ViratKohli आउट हुए सैम करन की गेंद पे और AjinkyaRahane ने बनाए 61 रन, 100 रन की पार्टनरशिप हुई Pujara और रहाणे के बीच, उसने बचाया आज भारत को। JamesAnderson ने कोई विकेट नहीं ली 18 ओवर में। बड़ी विकेटें निकालने वाले मार्क वुड, 3 विकेट निकाले उन्होंने 40 रनों पे और MoeenAli ने 2 विकेट निकाले 52 रनों पे।